Hello everyone, welcome to Nayra study hub. आप सब कैसे हैं? I hope अच्छे होंगे। मैं नायरा स्वागत करती हूं आप सबका आपके अपने YouTube channel Nayra study hub पर। फ्रेंड्स, आज हम लोग deled 4th semester का जो आपका सब्जेक्ट aarambhik astar par bhasha एवं गणित के पठन लेखन क्षमता का विकास, इसके बहुविकल्पीय प्रश्नों की सीरीज को पढ़ेंगे, जो कि देखिए 76 नंबर से 100 नंबर्स तक की होगी। उससे पहले की वीडियोस में हम लोगों ने 1 टू 50 क्वेश्चंस को देखा, उसके बाद 51 टू 75 क्वेश्चंस की सीरीज को देखा। सो, आप लोग प्लेलिस्ट में जाके उन सीरीज को देख सकते हैं। और फ्रेंड्स, ये आप लोगों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सो आप लोग ज़रूर देखिएगा, जिससे आपकी एग्जाम की तैयारी अच्छी हो सके। सो फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर लें, जिससे कोई भी नोटिफिकेशन आपसे ना छूटे। तो चलते हैं आज की सीरीज का फर्स्ट नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। वैसे आपका 76 नंबर क्वेश्चन है, यानी कि सीरीज के अकॉर्डिंग। तो क्वेश्चन हो जाता है, लेखन की अशुद्धियों को दूर करने का उपाय है। बारह खड़ी का अभ्यास, व्याकरण का समुचित ज्ञान, उच्चारण की स्पष्टता या उपर्युक्त सभी। तो इसमें आपका जो राइट आंसर हो जाता है वो उपर्युक्त सभी हो जाता है, क्योंकि देखिए लेखन की जो अशुद्धियां होती हैं उन्हें दूर करने के उपाय यही हो जाते हैं कि बारह खड़ी का अभ्यास भी होना चाहिए, व्याकरण की समुचित ज्ञान भी होना चाहिए, प्लस उच्चारण की स्पष्टता भी होनी चाहिए। आपका क्वेश्चन है, पठन का महत्व है ज्ञानार्जन के लिए, मनोरंजन के लिए, समाचारों को पढ़ाने के लिए या उपर्युक्त सभी। तो इसमें आपका जो राइट आंसर हो जाता है वो उपर्युक्त सभी हो जाता है, यानी कि जो दा ऑप्शन है वो राइट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। या, रा, ला और वा व्यंजन कहलाते हैं। कौन से व्यंजन कहलाते हैं? स्पर्श व्यंजन या अंतस्थ व्यंजन या ऊष्म व्यंजन या संयुक्त व्यंजन। तो अगर यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि या, रा, ला और वा व्यंजन क्या कहलाते हैं, तो आपका बा ऑप्शन राइट हो जाएगा, अंतस्थ व्यंजन कहलाते हैं। और अगर इसमें ऊष्म व्यंजनों की बात की जाए तो ऊष्म व्यंजन आपके देखिए सा हो जाता है, शा हो जाता है, पिछड़ी शा हो जाता है और हा हो जाता है। ये क्या हो जाते हैं? ये आपके ऊष्म व्यंजन हो जाते हैं। प्लस अगर संयुक्त व्यंजन की बात की जाए तो संयुक्त व्यंजन में आपके देखिए क्षत्रिय वाला छा हो जाता है, त्रा हो जाता है, ज्ञा हो जाता है और आपका श्रा हो जाता है। ये क्या हो जाते हैं? ये आपके संयुक्त व्यंजन हो जाते हैं। तो इस तरह से देखिए हम लोगों ने अंतस्थ व्यंजन के बारे में जाना, ऊष्म व्यंजन के बारे में जाना और संयुक्त व्यंजन के बारे में जाना। उसके बाद चलते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, चा वर्ग का उच्चारण स्थान है। तो चा वर्ग का उच्चारण स्थान क्या है? कंठ है, तालु है, मूर्धा है या ओष्ठ है। अब अगर बात कर लेते हैं इसके आंसर की, यानी कि चा वर्ग का उच्चारण स्थान क्या है, तो जो चा वर्ग का उच्चारण स्थान हो जाता है वो आपका ऑप्शन बा हो जाता है, तालु हो जाता है। देखिए जब आप बोलेंगे तो देखिए चा, छा, जा, झा, या और आपका शा यानी शरीफे वाला शा, ये इतने आपके तालु हो जाते हैं। अगर कंठ की बात की जाए तो कंठ में कौन कौन से आते हैं, तो कंठ में आपका का हो जाता है, खा हो जाता है, गा हो जाता है, घा हो जाता है और आपका हा हो जाता है। ये आपके क्या हो जाते हैं, तो कंठ वर्ग हो जाता है, इसका मतलब कंठ वर्ग का उच्चारण स्थान हो जाता है। प्लस अगर मूर्धा की बात की जाए तो मूर्धा में देखिए समझ लेते हैं, मूर्धा में आपका हो जाता है टा हो जाता है, ठा हो जाता है, डा, ढा, रा, पिछड़ी शा और ऋण हो जाता है, ठीक है ना। और अगर हम लोग देखिए तालु की तो बात कर चुके हैं, ये चा वर्ग का उच्चारण स्थान है। और अगर ओष्ठ की बात की जाए तो ओष्ठ देखिए जब हम ऐसा अक्षर बोलते हैं जो ओठे एक दूसरे पर टकरा जाएं तो क्या होता है, तो वो ओष्ठ हो जाता है। यानी देखिए पा, आप पा बोलिए तो पा देखिए दोनों ओठे टकरा गई तो पा, फा, बा, भा, इस तरह ये क्या हो जाता है, ये होस्ट हो जाते हैं। तो इस तरह आप लोगों को अच्छे से चीजें समझ में आई होंगी। और जो इसका राइट आंसर है यानी चा वर्ग का उच्चारण स्थान है तो वो आपका बा ऑप्शन हो जाता है, यानी कि तालु। अंग्रेजी में स्वरों की संख्या है कितनी है, छह है या चार है या पांच है या तीन है। तो आप लोग अच्छे से जानते हैं कि अंग्रेजी में स्वरों की संख्या पांच हो जाती है, यानी कि आपका जो सा ऑप्शन है वो राइट हो जाता है। इसको थोड़ा सा डिटेल में जान लेते हैं। जैसे जो अंग्रेजी के टोटल अक्षर हैं क्या, तो टोटल अक्षर हैं तो कितने होते हैं, तो आपके 26 हो जाते हैं। जिसमें देखिए आपके जो स्वर हैं वो कितने हो जाते हैं, तो पांच हो जाते हैं। कौन कौन से हो जाते हैं, तो ए, ई, आई, ओ और यू हो जाता है। One two three four five, ये आपके क्या हो जाते हैं, तो आपके ये स्वर हो जाते हैं। और अगर व्यंजन की बात की जाए तो व्यंजन कितने होते हैं, यानी कॉन्सोनेंट्स, और स्वर मतलब वॉवेल्स। तो कॉन्सोनेंट्स आपके हो जाते हैं 21। जैसे आप देखिए आपका ए तो हो गया स्वर में और बी आपका क्या हो गया व्यंजन में, बी हो गया, सी हो गया, डी हो गया। उसके बाद ई आपका हो जाता है स्वर में, एफ जी एच और आई फिर आपका स्वर में हो जाता है, फिर जे के एल एम एन ये सारे व्यंजन हो जाते हैं। उसके बाद ओ फिर स्वर में हो जाता है, फिर ओ हो जाता है, फिर P Q R S T है ना, तो ये आपके व्यंजन हो जाते हैं और यू आपका स्वर हो जाता है, यू फिर V W X Y Z ये आपके व्यंजन हो जाते हैं। तो इस तरह से अगर बात की जाए तो देखिए 5 स्वर हो जाते हैं और 21 व्यंजन हो जाते हैं। I hope आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। उसके बाद क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन है इतिश्री के लिए चिन्ह का प्रयोग होता है। किस चिन्ह का प्रयोग होता है, तो देखिए यहाँ पे समझ लेते हैं। इतिश्री का जो चिन्ह होता है वो जो आपके ऑप्शन दा में है ये हो जाता है, क्योंकि जब आप पूरा जैसे कहते नहीं कोई चीज समाप्त होती है तो उसके बाद इतिश्री का चिन्ह लगाते हैं। और अगर इस चिन्ह की बात की जाए तो ये आपका प्रश्न चिन्ह हो जाता है। तो इस तरह से देखिए ये आपका क्या हो जाता है, ये अल्प विराम हो जाता है। और भी अगर आपको डिटेल में चीज़ें जाननी है तो आप लोग वीडियोस को देखिए, आप लोग नॉर्मली सर्च करके देख सकते हैं Nayara study hub, और बाकी प्लेलिस्ट में भी आप लोग देख सकते हैं, चीज़ों को डिटेल में बताया गया है जिसमें आप लोग देखकर अच्छे से नॉलेज ले सकते हैं, प्लस आप अपने एग्जाम की अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। उसके बाद आपका क्वेश्चन हो जाता है कमल का समानार्थी शब्द नहीं है। अब यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि जो नहीं है वही सही है, यानी अगर यहाँ पे पूछते हैं कमल का समानार्थी है तो इसमें जो होता वो बताना होता, लेकिन कमल का जो नहीं है यानी अनिल ये नहीं है, बाकी आपका पंकज हो जाता है, सरोज हो जाता है, पदम हो जाता है, ये हो जाते हैं, तो ये आपके सही नहीं है। यहाँ पे जो नहीं है वही सही है, तो इस अकॉर्डिंग आपका बा ऑप्शन राइट हो जाता है। क्वेश्चन है वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द है, तो उज्जवल, उज्जवल, उज्जवल या उज्जवल, तो किस तरह से देखिए सब आपकी उज्जवल यहाँ पे लिखा है और छोटा ऊ आधा जा और पूरा जा वा और ला, और जबकि लिखा कैसे उज्जवल जाता है, छोटा ऊ आधा जा और फिर आधा जा और उसके बाद वा और ला। आप इस तरह से लिखना सीख लें अच्छे से, आप इसके बारे में अच्छे से जानकारी ले लें। उसके बाद देखिए जब इस तरह का क्वेश्चन आए सबसे पहले आप लिख लें उसको और फिर ऑप्शन में मैच कर लें। तो जहाँ पे दो जा आधे होते हैं वो राइट होता है, तो जिसमें दो जा आधे हैं वो राइट हो जाएगा। इस अकॉर्डिंग आपका सा ऑप्शन राइट है। क्वेश्चन है, संयुक्त व्यंजन ज्ञा किस वर्ण से मिलकर बना है? तो इसमें हम लोग बात कर लेते हैं, तो आपका जो जा हलंत प्लस इया हो जाता है, ठीक है ना, यानी कि जो बा ऑप्शन में है ये राइट हो जाता है। कैसे लिखा जाता है? जो ज्ञा होता है, देखिए समझ लेते हैं, चार अक्षर होते हैं, तो ये जो संयुक्त जो व्यंजन है वो चार होते हैं, तो हम चारों के बारे में जान लेते हैं, जो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि इसमें से क्वेश्चंस बनते ही बनते, चाहे वो आपके अति लघु में हो चाहे वो बहुविकल्पी में हो, मतलब आना है तो आना है। आपने देखा होगा first semester, second semester, third semester सब में ये क्वेश्चन आए हैं। तो इस तरह से जान लेते हैं। देखिए जो ज्ञा हो जाता है वो जा हलंत और प्लस इया हो जाता है, ठीक है ना। उसके बाद अगर बात करें क्षत्रिय वाला छा की, तो इसमें आपका हो जाता है का हलंत पिछड़ी शाह। अब यहाँ पे देखिए ध्यान दीजिएगा, जब आपका ऑप्शन इसमें आएगा तो इसमें पिछड़ी शाह भी दिए होंगे और शरीफे वाला शाह भी दिए होंगे, कहीं कहीं पे दोनों में हलंत लगा होगा, तो आपको जो राइट होगा उसी को चूज करना है। तो आपको देखिए पिछड़ी शाह जिसमें हो वो चूज करना है, प्लस जिसमें का में नी, नीचे हलंत लगा हो प्लस पिछड़ी शाह हो वो आपका राइट हो जाएगा। कभी कभी ऐसे भी देखने को मिल जाता है जैसे का में भी हलंत लगा, पिछड़ी शाह में भी हलंत लगा है, और भी अक्षर दिए होते हैं उसमें शरीफे वाला शाह दे दिया होता है, सा और सा सपेरे वाला सा दे दिए होते हैं, तो जहां पे आपका पिछड़ी शाह है वो आपका राइट होगा। तो ये चीज आप लोग ध्यान दीजिएगा। उसके बाद अगर श्रा की बात करें, देखिए श्रा की बात करते हैं तो ये किससे बनता है, तो ये आपका जो शरीफे वाला शाह होता है और नीचे हलंत हो जाता है और प्लस रा हो जाता है, तो ये आपका श्रा हो जाता है। और देखिए एक चीज और रह गई, त्रा, तो त्रा को समझ लेते हैं। देखिए त्रा किससे बनता है, तो ता और हलंत प्लस रा, ये आपका त्रा हो गया। तो इस तरह से आपके जो चार संयुक्ताक्षर व्यंजन हैं उनके बारे में हम लोगों ने डिटेल में जानकारी ले ली है। I hope आप लोगों को चीजें अच्छे से समझ में आ गई होंगी। और फ्रेंड्स देखिए एक चीज है, आप लोग कमेंट किया कीजिए, प्लस अगर आपको सेशन अच्छा लगता है तो प्लीज लाइक जरूर किया कीजिए, क्योंकि क्या होता है यही हमारी एनर्जी है, हमें भी लगता है कि हाँ आप चीज़ों को पसंद कर रहे हैं, आपको चीज़ें समझ में आ रही हैं, हम आपको जो बताते हैं वो चीज़ें समझ पा रहे हैं आप लोग। सो फ्रेंड्स देखिए अगर आप लोग नए हैं चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें, और अगर आपको सेशन अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दिया कीजिए।
उसके बाद क्वेश्चन हो जाता है, हिंदी में वचन होते हैं, तो ऑप्शन आ है तीन, ऑप्शन बा है चार, ऑप्शन सा है पांच या ऑप्शन दा है दो। तो इसमें जो राइट आंसर होता है वो आपका हो जाता है दो, यानी कि आपका जो द ऑप्शन है वो राइट हो जाता है। यानी कि वचन कितने होते हैं, एक वचन और बहुवचन, तो दो हो जाते हैं। फिर अवरोही क्रम है, अवरोही और आरोही, जब तक आप आरोही क्रम को नहीं जानेंगे तब तक आप लोग अवरोही क्रम को नहीं समझ पाएंगे। हालांकि आपको ये सब चीज़ें आती होंगी क्योंकि deled में एक सब्जेक्ट ही पूरा मैथ का है, है ना। तो यहाँ पे आरोही, आरोही का मतलब होता है कि सीढ़ियों से चढ़ना, इस तरह से आप समझ लें एग्जाम्पल से। जैसे आप सीढ़ियों से चढ़ने तो पहले क्या करते हैं, पहली सीढ़ी पे पैर रखते हैं, फिर दूसरी पे, फिर तीसरी पे, फिर चौथी पे, तो इस तरह बढ़ते चले जाते हैं। तो इस तरह से देखिए, और जब आप उतरते हैं तो किस तरह से उतरते हैं, तो ये आपका अवरोही हो जाता है, है ना, ये आपका अवरोही हो जाता है। तो पहले आप मान लीजिए चार सीढ़ियों पे आप चढ़े हैं, उसके बाद आप चार से फिर तीन पे आएंगे, फिर दो पे आएंगे, फिर एक पे आएंगे, यानी उल्टा क्रम चलता है। तो यही आपका आरोही अवरोही हो जाता है। देखिए आरोही में क्या होता है, सीधे मतलब एक दो तीन चार पाँच छः, और जब उसमें अवरोही में तो छः पाँच चार तीन दो एक ऐसे करना होता है। तो यहाँ पे क्वेश्चन जो आपका है तो उसमें अवरोही क्रम पूछ रहे हैं, यानी कि बड़े से छोटे पे आना। तो इसमें देखिए सबसे पहले 18 हो जाता है, फिर 15 हो जाता है, फिर 13 हो जाता है, फिर 9 हो जाता है। और यहाँ पे देखिए 3 है, 7 है, 9 है, 11 है। अगर बात की जाए तो ये आपका आरोही हो जाता है और आपका देखिए ये आपका ऑप्शन अवरोही हो जाता है, है ना, ये आपका अवरोही हो जाता है क्योंकि ये बड़े से छोटा है। तो इस तरह से आपका आ ऑप्शन राइट हो जाता है। क्वेश्चन है आपका, 100 इकाई के समूह को कहते हैं, तो क्या कहते हैं, 10 दहाई, एक सैकड़ा या क्रम एक व दो दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो इसमें जो आपका राइट आंसर हो जाता है, देखिए 100 इकाई के समूह को एक सैकड़ा कहते हैं, यानी कि जो आपका बा ऑप्शन है वो राइट हो जाता है। क्वेश्चन है गणित की मूल संक्रियाएं हैं, तो आपको अच्छे से पता है। देखिए जोड़ और घटाना भी होता है, गुणा और भाग भी होता है। तो इसमें क्रम एक व दो दोनों, तो यहाँ पे दोनों है, तो यही आपका राइट आंसर हो जाएगा क्योंकि जोड़ घटाना गुणा भाग ये सभी होते हैं। क्वेश्चन है जोड़ की क्रिया में जोड़ते हैं, तो इकाई को इकाई से जोड़ते हैं, दहाई को दहाई से जोड़ते हैं, सैकड़े को सैकड़े से जोड़ते हैं, उपयुक्त सभी यही आपका राइट आंसर हो जाता है। देखिए आप समझ लें यहाँ पे, जैसे 450 है, ठीक है, और 320 है, मतलब बहुत छोटी संख्या ली है, सिर्फ समझना है यहाँ पे। अब इसको जोड़ेंगे तो ये आपका क्या है, ये इकाई हो जाता है, ये दहाई हो जाता है और ये आपका सैकड़ा हो जाता है। तो जाहिर सी बात है हम इधर से जोड़ते हैं तो जीरो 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 हो जाता है, पाँच और दो सात हो जाते हैं, चार और तीन सात हो जाते हैं। तो इस तरह से देखिए इकाई को इकाई से जोड़ा, दहाई को दहाई से जोड़ा और सैकड़े को सैकड़े से जोड़ेंगे। इसी तरह इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, जितना भी क्रम बढ़ता जाएगा तो जो होगा उसी से उसको जोड़ेंगे। तो इस तरह ये जो आंसर हो जाता है तो द ऑप्शन यानी कि उपर्युक्त सभी, यही राइट हो जाता है। क्वेश्चन है गुणा की संक्रिया नहीं है, गुण्य हो जाता है, गुणक हो जाता है, शेष हो जाता है, गुणनफल हो जाता है। तो गुणा की संक्रिया नहीं है तो इसमें जो गुणे में क्या होता है, शेष, गुण्य, गुणक, गुणनफल, ये तो सब भाग के हैं। लेकिन जो शेष है, जो शेष है वो यहाँ पे देखिए गुणा की संक्रिया नहीं है, तो यहाँ पे जो शेष है वो नहीं है, बाकी तो ये सारे हैं, क्योंकि गुणन आप जब गुणा करोगे तो गुणनफल भी आएगा, गुणक है, गुण्य है, ये सभी हैं, लेकिन शेषफल ये किसमें आता है, तो ये भाग में आता है। उसके बाद क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। लेखन एक शारीरिक क्रिया है जिसमें बालकों के हाथों को गतिविधियां करनी पड़ती हैं, कथन है। तो ये कथन प्लेटो का है, महात्मा गांधी का है, श्रीमती मांटेसरी का है, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाता है वो आपका हो जाता है श्रीमती मांटेसरी हो जाता है। क्वेश्चन है आपका, जिनका उच्चारण कंठ के स्पर्श से होता है। कंठ, देखिए अभी हम लोग इस पर डिस्कस कर चुके हैं, फिर से एक बार डिस्कस कर लेते हैं। तो जो कंठ है यानी बोल, देखिए आप बोल के देखें, का, खा, गा, घा, ये कहाँ, तो ये कंठ से हम बोल रहे हैं, है ना। और तो आपका क्या है, यहाँ पे कंठ के स्पर्श से ही पूछा जा रहा है, तो ऑप्शन आ हो जाता है। अगर इनकी बात कर लेते हैं, जो ये आपके ऑप्शन जैसे बा ऑप्शन है, तो इसमें देखिए चा, छा, जा, झा, तो ये क्या हो जाते हैं, ये आपका तालु हो जाते हैं, ठीक है ना। और आपका टा, ठा, डा, ढा, ये क्या हो जाते हैं, तो ये मूर्धा हो जाते हैं। और ता, था, दा, धा, तो देखिए जब ता, था, दा, धा आप बोल रहे हैं तो देखिए जीभ जो आपकी है यानी जो जबान है आपकी, तो दांतों से टकरा रही है, है ना। तो ये क्या है, ये दंत हो जाती है। तो इस तरह से आपके जो ये चार ऑप्शन हैं ये सॉल्व हो जाते हैं। इसमें से ये ज़रूरी नहीं है कि यही एक ही पूछ लिया जाए, इसमें से कोई सा भी पूछा जाएगा, तो आपको सभी की मालूमात होनी ज़रूरी है। और जो आपका जो ये 92 नंबर क्वेश्चन है, तो इसका जो आंसर हो जाता है वो आपका फर्स्ट यानी आ ऑप्शन हो जाता है, ठीक है ना।
चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। ज्ञानार्जन और ज्ञान वृद्धि का साधन है, तो प्रत्यक्ष निरीक्षण तथा स्वानुभव, विचार विनिमय एवं दूसरों से शिक्षा ग्रहण करना, स्वाध्याय तथा पठनाभ्यास, उपर्युक्त सभी। तो इसमें उपर्युक्त सभी हो जाता है, यानी कि the option आपका राइट हो जाता है। अब देख लेते हैं क्वेश्चन है, विराम संबंधी समस्या का प्रमुख कारण है। विराम चिन्हों का ज्ञान न होना, आत्मविश्वास का अभाव, उपर्युक्त दोनों, उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो इसमें जो आपका आंसर हो जाता है, क्योंकि देखिए यहाँ पे कह रहे हैं विराम संबंधी समस्या, और तो कोई समस्या की बात नहीं हो रही है ना, सिर्फ विराम संबंधी समस्या की बात हो रही है। तो यहाँ पे विराम चिन्हों का ज्ञान ना होना, यानी कि आ ऑप्शन राइट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन देख लेते हैं। विव्रत स्वर है का और खा, बड़ा आ और आओ, और चा और छा, टा और ठा। तो इसमें जो आपका आंसर हो जाता है वो हो जाता है बड़ा आ और आओ, यानी कि बा ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। क्वेश्चन है आपका, आनंद का पर्यायवाची शब्द है, तो मोद, प्रमोद, सुख, उपर्युक्त सभी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाता है, यानी कि आनंद का पर्यायवाची शब्द हो जाता है, तो वो सभी हो जाते हैं, मोद, प्रमोद, सुख ये सभी हो जाते हैं, इसलिए आपका द ऑप्शन राइट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा संयुक्त व्यंजन नहीं है? तो इसमें आप देख ले कौन सा नहीं है। तो इसमें आपके पहले आपको जो है वो देखने हैं, तो आपको अच्छे से पता है कि श्रा ये आपका संयुक्त है, त्रा ये आपका संयुक्त है, ज्ञा ये आपका संयुक्त है और श्रा ये आपका संयुक्त है। अब इसमें से देख लीजिए कौन कौन से, तो आपका त्रा हो जाता है, तो ये देखिए, और यहाँ पे पूछ रहे नहीं है, तो जो हो जाते हैं वो गलत है, जो नहीं है वही सही होगा। अब देखिए त्रा ये हो जाता है और क्षत्रिय वाला छा ये भी हो जाता है, इसका मतलब ये भी गलत है। ज्ञा ये भी देखिए यहाँ पे हो जाता है, इसका मतलब ये भी गलत है, है ना। तो बचा क्या इया, तो ये आपका नहीं है, इसलिए यही सही है। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से दीर्घ स्वर है, छोटा आ, बड़ा आ, छोटी ई या ऋण। तो इसमें आपका जो राइट आंसर हो जाता है दीर्घ स्वर, जिसमें ज्यादा समय लगता है ना, तो बड़ा आ, तो आपका ये जो बा है, ये बा है ऑप्शन, ये आपका राइट हो जाता है, यानी कि बड़ा आ। किसके उच्चारण में निचला होंठ ऊपरी दांतों को स्पर्श करता है? तो देखिए बा, आप बा बोलिए, तो क्या पूछ रहे हैं, किसके उच्चारण में निचला होंठ ऊपरी दांतों को स्पर्श करता है? तो बा, बा, देखिए बा आप बोले तो इसमें क्या हुआ कि जो आपका निचला होंठ है वो ऊपरी दांत को स्पर्श कर रहा है, तो इस अकॉर्डिंग आपका जो बा ऑप्शन हो जाता है, यानी इस बा ऑप्शन में ही बा दिए हुए हैं, तो यही आपका राइट हो जाता है।
वाक्य जहां बहुत ही कम ठहरना होता है वहां प्रयोग होता है। तो देखिए यहाँ पे हम चीज़ों को समझ लेते हैं। जहाँ पे ज़्यादा ठहरना हो वहाँ पे पूर्ण विराम, जहाँ पे पूर्ण विराम के आधे ठहरना हो वहाँ पे क्या यूज़ करेंगे, तो वहाँ पे आधा यूज़ करना है तो मतलब अर्ध विराम। और जहाँ पे बहुत ही कम ठहरना हो तो वहाँ पे अल्प विराम, यानी कि जैसे दो लोगों, जैसे राम श्याम सीता गीता, किसी सब्जी का नाम ले लिया, मूली गाजर, है ना, और इस तरह से आप बहुत थोड़ा ठहरे तो वहाँ पे क्या होगा, तो वहाँ पे अल्प विराम। तो इस तरह का देखिए आपका अल्प विराम होता है ना, तो आपका बा ऑप्शन राइट हो जाता है, यानी कि अल्प विराम। क्वेश्चन है, देखिए यहाँ तक आ, समझ लेते हैं। वैसे तो हमने कहा था हंड्रेड तक, चलिए हंड्रेड वन क्वेश्चन को समझ लेते हैं, उसके बाद नेक्स्ट क्लास में हम लोग चीज़ों को समझेंगे। क्वेश्चन है चार हज़ार तीन सौ अट्ठाईस में दहाई वाली संख्या है, तो आपका दो हो जाता है, तीन हो जाता है, चार हो जाता है या आठ हो जाता है। क्या कह रहे हैं, दहाई वाली संख्या, तो इकाई और दहाई। देखिए चार हज़ार तीन सौ अट्ठाईस में इकाई, ऐसे समझिए इकाई, दहाई, सैकड़ा और हजार, है ना। तो क्या पूछ रहे हैं, दहाई वाली, तो इकाई दहाई, दहाई मतलब दो, देख लीजिए दो किसमें है, तो आपका जो आ ऑप्शन है उसमें हो जाता है, है ना। तो जो आपका आ ऑप्शन है यानी दो, तो यही आपका राइट आंसर हो जाता है। तो फ्रेंड्स आ, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में, तब तक आप लोग अपना ख्याल रखें और स्टडी कंटिन्यू करते रहें। और अब आप लोग ये बिल्कुल भी ना सोचें कि हमें कल पढ़ना है, कल पे कुछ भी नहीं है, हमें जो करना है वो आज करना है, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।